तो भाई लोग फ्लाइंग glitch करने के लिए सबसे पहले आपको एक बग्घी की ज़रूरत पड़ेगी और जब आपको बग्घी मिल जाए तो बग्घी लेके सीधा हाइपर लाइन के पास चले आना है। अब यहाँ पर आने के बाद आपको हाइपर लाइन का इंतज़ार करना है। तो गाइस जब जैसे ही हाइपर लाइन आएगी आपको बग्घी को हाइपर लाइन के आगे लाके खड़ा कर देना है और बग्घी का जितना हिस्सा हाइपर लाइन के अंदर जाए उतना आपको अंदर कर देना है। तो गाइस आधी बग्घी हाइपर लाइन के अंदर चली गई है। अब हम स्विच करके पीछे वाली सीट पर बैठ जाएँगे और हाइपर लाइन चलने का इंतज़ार करेंगे। ओ भाई साहब तो देखा आप लोगों ने जैसे ही हाइपर लाइन चली हम आसमान की ऊंचाइयों में आ गए। और हाँ गाइज आपको सीट तभी चेंज करनी है जब आप सिंगल होके ये वाला glitch करोगे। जब आप डबल लोग रहोगे तो फिर सीट चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं। अगर आप सिंगल होके ये वाला glitch करोगे तो फिर आप एक जगह से दूसरी जगह पे नहीं जा पाओगे। लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है यार, आप एक जगह से दूसरी जगह नहीं जा सकते हो, लेकिन बंदे तो आपके पास आ सकते हैं ना। गाइस इस glitch से ये होता है कि आप बंदों को आसमान में नहीं बल्कि बग्घी के अंदर दिखते हो। तो भाई लोग कुछ समझ में आया? नहीं आया ना? मैं आपको बताता हूँ। तो गाइज ये बंदा भी glitch करके गाड़ी में बैठा हुआ था। ये बंदा मुझे दिख तो गाड़ी के अंदर रहा था, लेकिन ये असलियत में आसमान में उड़ रहा था, जैसे मैं उड़ रहा हूँ। तो गाइज आपको वीडियो कैसी लगी? अगर वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी तो वीडियो को एक लाइक कर देना। और अगर आप चैनल पर नए हो, नए तो होंगे ही क्योंकि वीडियो पर ऐड लगाया है तो नए लोग ही देखेंगे ना। तो गाइज प्लीज़ थोड़ा सपोर्ट कर दो यार, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। आपको इस चैनल पर गेम प्ले वीडियो के साथ साथ पबजी टिप्स एंड ट्रिक्स की भी वीडियो मिलते रहेंगी, तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।